सुट करताओं का नसार फ्याद इनसान के दिमाख में ऐसे हर्मोन्स बनाता है जिससे के इंसान को परम्शुक की अनुभती होती है क्या आप जानते हैं प्यार के कारवसरी में जो फीलिंग उत्वन होती है वैसे ही फीलिंग नसा करने के बाद भी महसूस होती है दोस्तों प्यार एक एहसास है जो जिन्दगी में बहुत ही महत्पूर है अगर आप बिना प्यार की जिन्दगी में जीना चाहते हैं तो यह संबब नहीं है कि आपको अपनी जिन्दगी में किसी ना किसी से तो प्यार की आव सकता ही होती ही है इसके बिना आपकी जिन्दगी आपसाद और अकेलेपन का सिकार हो जाएगी क्या आप जानते हैं दुनिया भर में सबसे ज़्यादा जेन तोड़ने भी धश्माय फ़वरी महा में होती है बेलाइंटाइंडे बीक के आसपास अमेर्की हेल्थ वेपसाइट हेल्थ लाइन के मताबिक अबजेसिब एम लब डिसॉडर ओ एक तरह की साइकलोजिक कंडिसन है जिसमें लोग किसी एक सक्स पर आस्मान रूप से मुक्द हो जाते हैं और उन्हें लगता है कि वो उससे प्यार काते हैं उन्हें ऐसा लगने लगता है कि उस सक्स पर सिर्फ उनका हक है और उसे भी बदले में उनसे प्यार करना चाहिए दोस्तों यह जानकारी जानकर आपको हैरानी होगी कि बेलाइंटाइन डे बीक में जिते हैं लोग प्यार का इजहार करते हैं उससे कई ज्यादा लोग आप पस्वन ब्रेक अप करते हैं इसका कारण है कि लोग अपने पार्टन से हसे ज्यादा उम्मीद बना लेते हैं जो पार्टन पूरी नहीं कर पाते हैं कहा जाता है कि पहला प्यार बुलाए बिना नहीं बुला जाता लेकिन यह सच है अगर आपको कोई हस्से ज़्यादा प्यार करने वाला मिल जाये तो आप आसानी से पहला प्यार बुला सकते हैं हाँ लेकिन सालेदा यादे मिटा पाना मुश्किल है आजकर जाएता लोग औरलानिक ही किसी के प्यार में पढ़ जाते हैं पर क्या आप जानते हैं इसमें से 25 परशंट कपल आगे जाकर साधी कर लियते हैं जो कपल दिन में कम से कम 15 से 20 मिलड साथ में हसी मजा करते हैं तो उनका रिस्ता बहुत जल्दी अच्छा बना रहता है और हसी मजा से रिस्ते में हमेशा पॉजिटिव एनरजी बनी रहती है सुबह सुबह अपनी पाटम को किस करने से आपका पूरा दिन पॉजिटिव रहता है साथ ही इससे लोग कम से कम 5 साल जादा जीते हैं जब भायत इस्तरी तुमसे संबंद बनाने के लिए बेकरार होने लगती है तो वो यह इसारे चुपके से करती है पहला इसारा है के चुपके से आपके उपर नजर रखने लगेगी